इरान ने ऐसा ब्लूप्रिंट तयार किया जिसके जर्ये इरान बाक्फुट पर रहकर इसराइल को तबाह करने का खुआप देख रहा है इसके लिए प्रॉक्सी संगटनों को एक जुट करके इसराइल की घेराबंदी की चारी है सिर्फ इसराइल ही नहीं बल्कि अरब में मौजूद अमेरिकी सेनेट हिकानों पर भी हमली की प्लानिंग है अब अमेरिका युद्ध में उतर सकता है और इसराइल के साथ मिलकर एक ऐसा ओपरेशन शुरू कर सकता है जिससे नहीं सिर्फ इसराइल की सुरक्षा होगी बल्कि इरान के विद्वनसक मनसूबे भी रौन दे जा सकेंगे अब शुरू होगा इसराइल का ओपरेशन ऑक्टोपर्स क्योंकि अभी तक इसराइल सिर्फ तीन दुश्मन मान कर चल रहा था जिसमें हमास, हिस्बॉल्ला और इरान थे हमास और हिस्बॉल्ला का दमन करीब करीब इसराइल ने कर दिया है लेकिन इरान बाकी है जिस पर हमले की तैयारे इसराइल कर रहा है लेकिन सिर्फ इरान ही नहीं बल्कि उसके प्रॉक्सी संगठन तबाही मचाने को तैयार है जिन्होंने आठ तरप से इसराइल की घेरा बंदी कर ली है इसलिए इसराइल आठ फरंट पर भीशर युद्ध की तैयारी कर चुका है एके करके इरानी प्रॉक्सी का खात्मा करेगा क्योंकि गाजा फ्रंट से हमास फिर अक्टिव हो गया है उसके 40,000 लड़ा के बदला लेने के लिए बेचैन है लेबिनान फ्रंट से हेजबुला के एक लाख लड़ा के उत्तरी बार्डर पर घुसपैट के लिए तैयार है वेस्ट बैंक फ्रंट से जनिन प्रिगेट के 5,000 से ज्यादा लड़ा के अक्टिव है जबकि सीरिया फ्रंट से जनबिया और फातमिया प्रिगेट के 30,000 लड़ा के हेजबुला की मदद करने लिबनान पहुँच रहे इसी तरह इराक से कताइब हिजबुला और हरकत अल-नुच्पा के 70,000 लड़ा के हमले की तैयारी में है जबकि बहरीन से अल-अश्टर प्रिगेट इरानी प्रॉक्सी के 6,000 लड़ा के तैयार है जबकि आयार जीसी अपनी डेल लाग फोर्स के साथ इरानी प्रॉक्सी की मदद का एलान कर चुका है इसके अलावा यमन में माजूद भूती के 30,000 लड़ाके लाल सागर के अलावा इसराइल पर मिज़ाइल स्ट्राइक कर सकते हैं इरानी प्रॉक्सी गुटों ने एक जट होकर इसराइल की तबाही का प्लोप्रिंट बनाया है और आयार जीसी उन्हें स्पेशल ट्रेनिंग दे रहा है यानि इसराइल के लिए बड़ा संकट पैदा हो गया है इरान के इशारे पर इरानी प्रॉक्सी या पश्चिमी देशों को टार्गेट करेंगे एलान किया है अगर इसराइल हमले नहीं रोकता है तो पूरी दुनिया का व्यापार तहस नहस कर देंगे और इसकी शिर्वात होती ने कर दी है लाल सागर में वो पश्चिमी देशों के जहाजों को टार्गेट कर रहा है दूसरी तरफ कताईब हस्पुल्ला ने धंके दी है हम एनरजी वार शुरू नहीं कर रहे हैं लेकिन इरान या इराक के तेल से यद्र पर हमला हुआ तो दुनिया हर दिन बारा मिलियन बैरल तेल की कमी का सामना करेगी इराक और सीरिया में अक्टिव कताईब हेजबुल्ला तेल के कुओं में आग लगा सकता है इसके अलावा अरब में बाजूद ओयल दिपो पर हमले कर सकता है साथी तेल सप्लाई करने वाले जहाज़ों को होती और बहरीन से एक्टिव अल अश्टर के लड़ा के टार्गिट कर सकती है अगर ऐसा हुआ तो यूरोप में तेल की भारी कमी हो सकती है जिसका फाइदा रूस को मिल सकता है और अमेरिका ऐसा कभी नहीं होने देगा हैं कि अमेरिका और इस्राइल मिलकर इरानी प्रॉक्सी के खिलाब जुद्ध का एलान कर देगा वैसे भी अमेरिका लाल सागर में होती से प्रॉक्सी वार लड़ी रहा है लाल सागर में हूती के तेवर विद्वनसक हो चुके हैं जिससे पश्मी देशों की सांस अटक गई है हूती ने लाल सागर में अमेरिकी ओयल टैंकर पर हमला करके अपने एरादे जाहिर कर दिये हैं यमन में मौझूद अपने बेस से हूती ने अमेरिकी कारुबारी जहाज पर ताबर तोड 11 मिसाइले बल्ठाई, 11 बैलिस्टिक मिसाइल और 2 कामिकाजी ड्रोन्स से हमला किया गया था। इसे हूती का अब तक का सबसे भीशन हमला कहा जा रहा है। हमले में अमेरिकी जहाज पूरी तरह से तहस नहस हो गया, जिस जहाज पर हमला हुआ उसका नाम ओलम्पिक स्प्रिट था। अब टास्पोर्स ने पलटवार की तयारी शुरू कर दी है। आज रात यमन में मूत्री टिकान उपर एसराई की आश्रंका है। लाल सागर में ही नहीं हिंद महा सागर तेक होधी पश्चिमी देशों को टार्गेट कर रहा है। लाल सागर में अमेरिका के ओलम्पिक स्प्रिट के अलावा उसने हिंद महा सागर में भी अमेरिका की जहाज को टार्गेट किया। होती ने सेंट जॉन जहाज़ पर क्रूज विजाइल से हमला करके बता दिया कि अब दायरा कितना विधवन सक हो चुका है सिर्फ होती ही नहीं बलकि दूसरे प्रॉक्सी कुटों ने भी हमले तेज कर दिये हैं इराक सीरिया में अमेरिके मिलिप्टरी बेस को निशाना पनाया जा रहा है जिसके जवाब में यमन, सीरिया, इराक में अमेरिकी इरानी प्रॉक्सी के ठेकानों पर हमले शिरू कर चुका है भीशर बंबारी की जा रही है खासतोर से यमन में खुश कर बड़े हमले की तैयारी है नरसल इरानी प्रॉक्सी गुटों को लगातार हत्यार मिल रहे हैं अभी तक इरान और रूस से ही हत्यार पहुँच रहे थे लेकिन अब चीन और रूस से भी हत्यार पहुँच रहे यानि रूसी गड़बंदन अरब में अमेरिका और इस्राइल को बैकफट पर लाने के लिए शक्रिय हो चुका है इसलिए लगातार इरानी प्रॉक्सी की मदद की जा रही ये ठीक उसी तरह की रणनीती है जैसी यूरोप में नेटों ने अपनाई हुई यूरोप में यूक्रेन को नेटों हत्यार पहुचा रहा है जबकि अरब में रूस के मित्र देश इरानी प्रॉक्सी को हत्यार भेज रहे है यानि अब अरब में समीकरन बतल रहे है जिससे विधवनसक युद्ध के आसार बन रहे है वैसे भी इरान कहे चुका है कि वो आत्मरक्षा के लिए नियूक्लियर हत्यारों के प्रयोग से पीछे नहीं अटेगा जबकि गोलन हाइट्स और लेबनान बॉडर पर हजारों प्रॉक्सी लड़ा के खटा हो चुके है आठ फ्रंट से हमले का खत्रा बना हुआ है अब अमेरिका और इस्राइल का संयुक प्रहार तै करेगा कि युद्ध का दाइरा कहां तक फैलता है योकि अरब में शुरू हो चुका है बेंजिमिन का ओपरेशन ओक्टोपस योरा रबोर्ट, DV9, बारपटवर्च